पुछ मात्मिक मात्मिक और प्रात्मिक वर्ग एक दो तीन जो साहिमुक रूप से 27 तारी को अपनी मांग रखने के लिए कांदूलन करने जा रहे हैं जिसमें सभी साथी जरूरा हैं और वर्ग एक दो तीन तीनों के अभ्यरतियों को आना है जो 2018 के भर्ति वाले हैं वो वर्ग 1,2 और 2020 के भर्ति के वर्ग 3 के सभी अभ्यरतियों को आने की जरूरत है कि साथी हो ये अपरी मूमेंट है जो प्तवर्दी के लिए रहेगा तो सभी साती जरूर आए और अपना योगदान जरूर दे शात्यों पर्मिशन के लिए जो इन्पोमेशन देनी थी सम्मनित कार्याले में वो देदी है और वहां से अनुमती मिल ही जाएगी 100% ठीक है तो सभी सात्यों को 27 तारी को आना है भोपाल और भोपाल आके अपनी जो माग है उसको रखेंगे और उसको अफगत कराएंगे तो मेरा सभी से अनुरोध है वर्ग एक वर्ग दो और वर्ग तीन तो सभी शातियों को अफगत करा दीजिए ये वीडियो बहुत इंपोडेंट है क्योंकि 37 तारी को जो मूमेंट होगा वो एक अंतिम मूमेंट समझ लीजिया और अंतिम प्रयास है और क्योंकि सिच्छा मंत्री जी ने ये कहा भी है कि वोड एक्जाम होने के बाद हम रिक्त पदों को भरेंगे तो हम क्यों न सरताइस सर्गोर अच्छे सवाज उठाते हैं उनके संग्यान में लेकर आते हैं तो कुछ ना कुछ जरूर शॉ दें और जो भी अपडेट हमने करवाई तो उन्होंने उस समय हमें आस्वासन दिया था कि हम इसके बारे में कुछ ना कुछ जरूर कर रहे हैं यह माननी इंदर सिंग परमार जी जो उच्छ सिच्छा मंत्री हैं उनसे भी जब हम चुनाओ के बाद मिले तो उन्होंने भी यह कहा सिच्छा मंत्री जी से मिले वर्तमा सिच्छा मंत्री जी से तो उन्होंने भी वही कहा कि हम कुछ ना कुछ जरूर कर रहे हैं इसके बारे में मतलब कई ना की प्रक्रिया इसकी भी चल रही है लेकिन हमको आवाज उठाना है हमको अग्गत कराना है संख्या बलके मा कई बार जा चुके हैं और कई बार दे चुके हैं मैं तो सब से मिल चुका हूँ पूर मुक्य मंत्री सिवरा सिंग चान मामा जी से मिल चुका हूँ गपल भारगव जी से मिल चुके हैं नरेंदर सिंग तॉमर जी से मिल चुके हैं और इंदर सिंग परमा जी से मिल चुके हैं और सभी से यह आस्वासन मिला था उसमें कि कुछ न कुछ जरूर कर रहे हैं और सबसे ज्यादा जो इंपोर्डेंट जो आस्वासन था वो इंदर सिंग परमाजी कह था जुनोंने कहा था कि चुनाओ से पहले भी का था और अब भी मतलब हम कुछ न कुछ जरूर सॉलूशन निकाल रहे हैं कुछ जरूर कुछ न कुछ पद ब्रद्दी को लेकर या जो भी प्रोसेस है उसमें कुछ न कुछ जरूर कर रहे हैं यह बर्तमा सिच्छा मंद्री से भी यही चर्चा कर दो सरकार ऐसको संग्यान जरूर लेगे उसमें बोला भी है तो कही न कहीं वहीं चीजां हो सकते हैं नियों के वर्ग तीन की कांसलिंग के लिए भी जरूर हमें को आवाज उठाने चाहिए तो सभी सम्रेत रूप से जरूर सामिल हो तो तो मेरा सभी से यह अनौरोध है क वर्ग एक दो तीन, तीनों के अभ्यरती अन्तिम रूप से आप 26 अरी को जरूर आए, रचना मेम और रक्षव मेम और हम तीनों उसमें रहेंगे सामिल और हम तीनों के उसमें नेतन्त में बढ़िया अफंट जो तीनों साथी हैं, मतलब वर्ग एक के अभ्यरती 2018 वाले वर्ग दो ठीक है 2020 के वर्ग तीन के सभी अभिरती जो चाहते हैं कि हमको आना चाहिए आवाज उठानी चाहिए और हमारी प्रक्रिया में कुछ बड़ोतरी हो कुछ इंक्रीज हो और कुछ कुछ पॉजिटिब नीओज आए और कुछ कुछ पॉजिटिविटि मिले और कुछ न van कुछ अपडेट हो और कुछ हमारे जो बद इंक्रीज हो जाए किसी भी तरीके से हो जाए किसी भी कंडििसन में हो जाए देखो सरकार का क्या मत रہता है ये हम नहीं कह सकते ब era उनका ज सभी को मिल जाएगा आने वाले समय में सभी को मिल जाएगा यह बात आप खोड़ समझ सकते हैं मैं इसको ज्याद एक्स्प्रेइन नहीं करूंगा आप खोड़ समझ सकते हैं तो सात्यू आप बिल्कुल अपडेट रहें और 37 तारी को चरूर आएं और चार्ष यादर शेंख बाद कभी भी आचा सहिंता लग सकती है और उसके बाद हम जो है कुछ नहीं कर पाएंगे फिर क्योंकि फिर तीन-चार मैने की प्रोसेस चलेगी और उसमें फिर आचा सहिंता रहेगी तो उसमें कुछ आवाज नहीं उठा पाएंगे ना कुछ हो पाएगा तो अगर हमने चालू कर वाली तो पुछ नहीं से पहले तो हमारे लिए बहुत अच्छी रहेगी और बहुत सही रहेगी तो सभी शाती वस इसका ध्यान रखें सत्ता इस तारी को जरूर आएं और यह वीडियो जाश्यादा शेयर करें वर्ग एक ग्रुप में वर्ग दो वर्ग तीन सभी के लिए सार्थक रहेगा सभी उसमें संतुष रहेंगे तो सभी शातियों को ध्यान देना है सत्ता इस तारी को जरूर आएं ठीक है और वीडियो को जाश्यादा शेयर करें जिन्होंने लाए और लैक तो आप पारते ही है वाक कि जिन्होंने सब्सक्राब नहीं किया जरू सब्सक्राइब करें ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद